प्रिकास्ट, ट्वाइड, प्रिकास्ट, वान्रिपॉर्ट, इंटर लॉगिंग टायर्स, चीकाल टायर्स, प्रोर टायर्स, फिवी कैटर, इस्टील डोर एवर मिड़ो, बदलती जमानी को देखती भी आधोनिक मेनू फैक्ट्रिंग मसीन, जिसे से हम तयार कर रहे हैं टेक्निकल टायर्स, रापड़ पोदर कटी अरधिया, जिरो माइल्स से 15 किलो मीटर की दूरी पर एवर एनेच 57 से पुरप आज दिनांग 24 मार्च 2014 को कलावती असनातक महा बित्यारी रानी गंच अरध्या में इगनो इस्टेडी सेंटर कोट 86-015 की प्रिरन बैठक आयचित हुई इस मौके पर मुख्यती थी रिजनल डाइरेक्टर डॉक्टर मिर्चा नेहार अहमद बैग शेतरी नितीशक प्राकास ओजा सेंटर समानयक जनाप एम एम मोजि महा बित्यारी की प्राचारी जे प्राकास मलिक सही सेगरो छात्र विं शात्राएं उपस्तीत रहें इंग्लों पर का ननल पिनतर है हुआरे साथ में पताया कि इस विश्विद्याने का उत्रेश किया है हवारे अधार शिच्छा की स्थिटीक के है आपकर इपीजों में पेश किये और इस विश्विद्याने की फिलोसोफी के बारे में भी इतना जुनोशिक है पड़े सुषी की बात है कि एक लोग लेवल के एक विलांडे पे एक कॉलेज है उस कॉलेज में प्रेश्विद्यू के सेंटर कुला और मालवे के पहला ही सेशन क्योंकि लास्ट सेशन इसका की रोटिफाइट हुआ हुआ है उसको अप्रेश्विद्यू का डिल सब्सक्राइश्विद्यू का दिल सब्सक्राइश्विद्यू के साथ और आप किसी एक कॉलेज मूलेज़ेगे इसके कॉलेज़ेश्विद्यू कॉलेज़ेश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद्यू के सब्सक्राइश्विद् इस जर्वनी का सत्र जो इतनों के परिपेश में जर्वनी का सत्र पुरह सत्र बार है तो जुलाइवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व मैं लिबी करें जिसेतु है। कि यूदिस्टी जो बढ़ी है, मैं उपके बताया के, दिमोक्राइशन आपके बहार पहुचा के, एक सिर्टल यूदिस्टी, आपके साथ हो के आप महते भी नहीं सोचा के, अर्डिया, जैसी मालचल, अपने आपके बहुत पश्वुर जगह देगा, अर्डिया, अर्डिया आपके सिर्टलों के लिएटर कर देशन लिए, और यहां से आपसे समाँ किया कि देखिस्टी के बारे को, किसके द्या उपीनिया थे, तिर बाके रहे, तिरो अलगा लगा है, बहुत देख पहट के शावी कोई, उसके बाद एक बोकाल रभ है, उन्हें किसी रुस्टी के पहले ही पीजिता, सदी कहां इन्हें, ऐसी हजावों राभ हो कि पादाज में देखिता के, आपना जो अगता है किस लाग का सबस्टी कि सारे विश्टी में एक रुस्टी बेखिता, वैसे में यह यह अगी ही नहीं, इन यहाजावों राभ हैं, इनके लिए पादेश में ने सिर्फ से ज्यादा उस्टी है ने सिर्फ से ज्यादा अपने जिदारी कुछ पोड़के लाओं के इनके पास वाच्छे हैं इनके पास एक उतना स्वखण शभादा हुआ है वैसे में एक कुछ पोड़ा प्रुस सचाइटी की लिखरते काम दिशा होगे वैसे में एक कुछ ही प्रक्रास्ता प्रकॉष्णी की लेकर लेकर आई और स्वखणी की क्रफ़का बहुत बढ़े पादा रुखाया है और रुखाया है उसी तरह से बताया कि आज के डेट में वक्त की मड़ी कमी अपकर केशन जिए है ज्यादा हो शुका है वागे स्याते बढ़ेते लोगवियों की तादा है लिविटेड है वैसे मैं अगर कोई कहें करदे कि लिए कर ले एक प्रकॉष्ण होता है जाकी सिर्ग में त्यांगी उसरी में क्यानी तुस दो चीज़े दियक्तों समय से इननना है और कॉलिटी वाइस रिख़गा है उतका भी उत्यश है इक ट्रू के अधिशन के लावद के लिखा है किसाम समय समय से पीए हो जाएगा तीर समय का थिये पीर साथ़ी पे हो जाएगा जो इसके सांद की, जो स्रिषिपी पीजियर्यल होगा, जो था समग्री आपको मिलेगी, और इसके जो परिक्शान जो विसके आपको दो चीजे हैं आप तो उत्के कौहता है हैं, स्ट्रेश फ्र किया होगा ? िर्थर होगा एग्येशलन वाफ आघमिशन एक है उसा पाठर जामति है ऑपकी परइशा से चंडाल परिशा गरते हैं उस पूर पढ़ ऍजास करणा होगा सत्रियकारी जमातों हो न आपके अपनी इत्री में तता हो और उसका वैयुट है, आपके फाइल रिजल्ट पर होबांज भुड़ेगे लिए हैं, प्रैंटिस की प्रांटिस है, अगले एग्जार की वा तयारिए ही है, और इसका वैल्यू है, आपके ओर और रिजल्ट, 30% वैल्यू है, ये कोई 10% 5% वैल्यू है, तो वो और जगह इस सवाल आपको दे दियागया, सवाल आपने डाउनलोड कर दोगी है, किताब आपके पास होगी, उसको आप लिखके फिर वो समय भी जए उसमें आपको दे दियागया जैसे आपका गावफकर अभी जर्वरी सत्र में हुआ आपकी इस ब्रावज परिक्षा यह होगी हो आप मिलेशने, आप एमें शुशाल देम्रे में पिलसे, दाथ यह ओमेमस्टीने, यहाद दिसंबर के परिक्षा में, एमसे अबर कब होगा, आज आप यह देख सके, उसी हसाफ से तयारी करें, तीस सितंबर, तीस सितंबर में कितने दिन उभाफ ही हाँ, कम से कम शे महीन ही, मार्च अभी कंड़ नहीं हुआ है, 6 महीने बाद आपको 30 सितंबर आपको आसाइम्मेट जमाकरता है, पूरा वक्त मिल यह है, 6 महीने बाद को जमाकरता है, इसका वैल्यू 30 को सकते होगा, उसमें आप, ईन से मदद ले सकते हैं, उन से मदद ले सकते हैं, किसी और पीचर से म सबसे बड़ा उवाजित ही है सबी लोग जाते हैं कि आज के समय में जो शिक्षा है उसका बहुत बड़ा स्वान है कोई ली समाज हो कोई ली राश्क हो पिला सिक्षा से किसी की प्रविती नहीं हो सकती है लेकिन आज जो अन्सिक्षा का सवरुख देख रहे है वो आज के 50 साथ पहले बहीता आज के स्वामोज पहले सिक्षा का ये सवरुख नहीं था समाज के बड़े पहलों को सिक्षा जाजिकान नहीं था समाज में बहुत साथे ऐसे लोग थे यह ज्यादा पुनाई बाते नहीं है यह 30 में 30 सान पहले की वागए हम आपको बना रहे लिए समाज में बहुत साने को पढ़ना चाते हैं आपको अपर पहलाय को पढ़ना चाती थी जो हां उसमा उसनी तुरतास में बेडिया है तो धिरे धिरे परिस्तितियां बदली और आज हम देखते हैं कि शिख्षा का बहुत इप्यापक पौर पर विष्कारी करण हुआ अगर आप देखोगे तो तक्रीबा 980 इंफरस्टिटीज हैं और जब हम पौरेजों की बात करते हैं तो हमें तक्रीबा 4,000 पौरेज हैं लेकिन इतना बड़ा एजुकेशनल इंफरस्ट्रक्ट्चर होने की बावदुख भी हमारी कोष सेक्स दिग जरूरते हैं वो कुई नहीं हो पा रही है हमारत की आधी से अधीर नमारी जो है वो पचीश साल से कर्मून्टी है तो उती लिए सिछना चाहिए जितने भी इस्टूर कॉलेज हैं जितने भी इंपर सीडीज हैं और एक सब्सक्स में सीट्स लिमिटेट हैं गई पचासका लेना है तो बहुत जारे ऐसे लुपी है जो इस दौर के पिछे ला जाते हैं तो हमारा मकसर है सिक्षा का देमोट्रेटाजेशन करना सिक्षा को अधवार पर पहुंचारा जो भी परती परता चाहे उसको सिक्षित करना यह हमारा उदेश का और इसी वो देश को आए लेकर हमें हिक्षु का जो कोर्स है हिक्षु का जो बादू है इसको हमें डिजाइन किया आज हमारे 75 विजिन सेंटर है जो तास्मीर से लेकर गण्या कुमानी कर और इधर उद्ध से लेकर सेशर कर पवस्तिक में तक्रिबए 30000 अप्ट्रेस भादी सेंटर हैं वैसी तक्रिबए 30000 जो सेंटर्ण सेशर थैं वो तो यह को जो हमारे लेर्स है, हमारे इवन के स्कूथ है, उनता counseling होता है. अजो रहां पार माराओजु। और किनी चुछना कुछी में इस मिश्मेट से आपकेंट हो और रिखन से आपकेंट आपकेंट आपकें तो अईश्का तुमिया ह्ला भुसारटर्टर्टर्टनि इस जे लिए आज शाइक वोचा है प्रेही करने मभत आढू सहा अगातबर, और मुष्यर कोई जिस्टेतस सहा गात क्वार पॉजाइ करने तेथ में के साथ ऑडनार कहले है आपको पारें लिदाजनक और क्या उक्या प्रवाद कर सकता हैं और आणी का डिली भी ले सकता हैं क्या नहीं अपका? मारा नानी भी सर्मा पुम्हारी है, मैं सिक्षिका हो, आप परमुसनीने करना। नानम कीरम तुमारी हैं, मैं एक सिख चुका हूँ, पर में समने का इन्मों से एक निल्दी वर्नश करना चाहती हूँ देगी से बहाँ हम से हुआं कायम हैं, रहाइन काया हुआ है? मैं ऐसे तो पढ़ा हुआ है, मैं देए गाइन बंडो ुच्छ से ब्या कर चखा हूँ और मैं आगी पढ़ाय करनी पμεे लृ इंगली से रहा हुँ हम पेजिक फूराइन करना इसलादिझ ली पेल्स प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए बहुत प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए इसमें प्रोफेसर के लिए इसमे जो time to time इसका सारी course complete रहता है और सारे materials अब घर बेटे आप असे सब्सक्राप्स कर सकते हैं सब्सक्राप्स अबर सब्सक्राप्स बड़ी बात था है कि time to time पूरा होता है यही बहुत बड़ी बात है मेरा नाम आसिस्क मार्जब आज हमारा इंद्रागादी नेशनल उपन यूनिस्टी के जनवरी 2019 सेशन का इंडेक्शन मीटिंग कलावती डिग्री कॉलेज रानी गन जनरियाद हुआ इसमें जनवरी 2019 के सतर के जो नव नावांकित शिक्षारती थे उनका प्रेडन सतर ये इंडेक्शन मीटिंग को हिंदी में प्रेडन सतर कहते हैं इसलिए एज रीजनल डारेक्टर और हमारे जो आफिसर शित्री के इंदर में सहरसा से वो आए यहां पर हमने पाया कि इस ब्लॉक लिविल के इस नए स्टडी सिंटर में जिसे अभी छे महीने भी इसके स्थापना को नहीं हुए हैं इसने अच्छा नावांकन किया है और हमें आशा है हमने यह अपनी इंडक्शन मिटिंग में अपने कॉड्रेटर को भी कहा और सारे शिक्षारतियों को भी कहा कि जो प्रावधान है इगनू में कॉंसलिंग किलासेज का शेक्षनिक सत्रों का उसका वो योग करे कॉर्डिनेटर पे जिम्मधारी होती है कि उसका इंदजाम करे इस्टुट पे जिम्मधारी होती है कि छुटियों के दिन या संडेज को जो कॉर्डिनेटर ने सिशन्स और्गनाइज किये हैं उसमें वो आए होता कभी कभी ये है कि कौर्डमेटर अपनी तरफ से तो कौर्सलिंग और्गराइज करते हैं लेकिन शिक्षार्थी नहीं आपाते हैं तो वैसे इस्तिती में एक कौर्सलर को बुलाया जाता है वो भी अपना सारा काम छोड़ के संडे को कॉलेज में आता है और शिक्षार्थी नहाने के सुरत में वो नुखसान ही होता है तो आज हमने अपने शिक्षार्थियों को कहा कि तादात बहुत अधिक नहीं है नया सिंटर है तो वैसे शिक्षार्थी अपना एक ग्रूप बना ले और जब उन्हें आना हो कौर्डिनेटर के माद्रहम से वो प्रामर्शिदाता जो उनके कौर्सलर हैं उनसे भी प्रामर्शिदाता जो वैसे अधिक नहीं हैं वो यह कि दो नाम अगण सत्र हमारे हैं दो परिक्षा सत्र हैं और समय सीमा बहुत भी डिफाइड है तै होता है आज हम जाने हैं कि जिन लोगों ने नाम अगण कर लिया है उसकी परिक्षा दिसंबर में किस तारीख को शुर इसके शार्तियों को बताई हैं उनकी तरफ से भी सवालात हुए और इंडिविज्वल लेवल पे सब को गाइडन्स देते हुए हमने कहा कि अपना परिक्षा फॉर्म सा समय भरे दूतिये वर्ष में जो पुनह पंजी करन जिसको औरी रिजस्टेशन इग्रूं के पार्ला ये डिसका फिल्ड फिल्य शे आतर था को अऩ़ल्गा असीमेंट पिल्ल टाहिए हुए प fights fighters के कब जमा करेंगे कहां जमा करएंगे सारी चीशे आफर से हमारे सारे शुकर चेशातियों को बताए गी से हंशा है कि हुए सब जो आज बार दरेशन किया गया क्या कि ये तो ब के दे दिया है चे करp नातिम इसमस के माध्धिम से अपने सारी शिशार्तियों से संपर्क में रहते हैं और वनका पहना संपर्क असर्जल है उनका अपना पहना अधियन के अंदर है जो कलावाती डिक olduğ मुजीव है और हमने कहा है कि जो कॉडिनेटर हमारे डॉक्टर मुजीव हैं उनसे संपर्क में रहें यहां अगर किसी समस्या का सवाधान नहीं हो पाता है तब ही वो छेत्रे केंद सहर्जा का रूप करें धन्यवाद डॉक्टर बेक साम ने बताया कि आज यहां पर इंडक्शन प्रोग्राम था और इसी सिल्सिले में हम लोग यहां पर आयत हैं हमने देखा इस छेत्र में इन्रॉल्मेंट को हम बहुत पर्याब संख्या में बहा सकते हैं बहुत बड़ा कैश्मिंग एरिया है अभी यहां पर बहुत सारे लड़के मुझे मिलें जो की सीशा के आउसरों से बंचित हैं तो यह उनके लिए जो स्टेडी सेंटर है यह अपने आप में वर्दान साबित होगा और मुझे उमीद है कि यहां के जो कॉडिनेटर है मुझिव साहब वो इग्नु को एक नए मुकाम पर इस के स्टैणि सेंटर इस्टेवलीस हुआ है वह पहला सेसन था हमारा वह लाश्ट पिस्टेज में वह था अभी जणवरी ञवर्शार उननीस वाले सेशन में जो अडिमीशन हुआ है उसी का इंडेशन मीटिंग था इंडेशन मीटिंग में जतने भी नहे दूर्टबिट्ट सेबाज दी आये और वह वउने बहुत ही डीटेल में स्टुडएंस को इगनु के बारे में बताया इसके सीड़ुल के बारे में कि कब जामनेशन होना है और फिर योश्बनेशन पर भर वर्ना है और इसी की आज जलता है अगला जुलाई में होगा और फिर जनुवरी जुलाई और जनुवरी में स्काइड मुशन होता है तो जुलाई जब दोना है बाकि जो भी स्टुडेंट्स को ज़रूर्वत पड़ती है वह अगर आप अपनी घर आंगें कीचन वरामदा को देना चाहते हैं नया आपकी पहर्ण में पहरी बार फैचां किमिंट आर्टिकल लेकर आया है इंटर लॉगिंग टाइल प्रिकाश बॉन रिपार और चेकाल टाइल बदलते जमानी को देखी वी आधून एक मीनू फैक्चरिंग मसीन जिसे से तयार कर रही है विविंट प्रकार की टाइल हमारा पता है और आपको दुसरे से हरो में जाकर जिवर क्रीबने के आउस्सकता नहीं है क्योंकि हमारी सोच है कि हम अपनी सहर को बनाए बेतर इसलिए हम लाए हैं भारत की सरुत्तम ब्रांड वर्ल्ल क्लाश टायमेंड जेलरी की मानिता प्राप एक मात्र पिक्रेता महा लक्ष्मी जेलर्स अपने मन पसंद डिजाइन एवं ओल्लाइन प्राइस देखे और प्राप्स करें हमारे सूरूं के ओल्लाइन प्राइस पर जोकि हम राय है ब्लू स्टों डायमेंड जेलरी की मानिता प्राप एक मात्र पिक्रेता महा लक्ष्मी जेलर्स कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लक्ष्मी जेलर्स